हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के मुख्य समाचारों की वीडियो में। जी हां दोस्तों, आपको यहां पर देखने को मिलेगी सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरें मुख्य समाचार ब्रेकिंग न्यूज अपडेट्स के रूप में। तो दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर करें। साथ ही दोस्तों पहली बार हमारे यूट्यूब चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा लीजिए। तो दोस्तों जान लेते हैं आज की पहली बड़ी खबर। भारत से तनाव के बीच चीन को पीओके में बड़ा झटका, अरबों डॉलर का प्रोजेक्ट अटका। जी हां दोस्तों, बॉर्डर पर भारत से तनाव के बीच चीन को बड़ा झटका लगा है। चीन की अरबों डॉलर वाली महत्वाकांक्षी बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव परियोजना के तहत चलने वाली अधिकतर परियोजनाएं इस महामारी संकट के कारण आंशिक रूप से या फिर पूरी तरह से प्रभावित हो चुकी है। एक चीनी अधिकारी ने जानकारी दी कि रिपोर्ट में कहा गया है कि जो परियोजनाएं प्रभावित हुई है उनमें 60 अरब अमेरिकी डॉलर वाली सीपीईसी भी शामिल है। इसके बाद में दोस्तों अगली बड़ी खबर, चीनी कंपनी अलीबाबा से मिले निवेश के खिलाफ विरोध प्रदर्शन, जोमेटो कर्मचारियों ने जलाए टी शर्ट। जी हां दोस्तों, भारत चीन सीमा विवाद मामले पर आम जनता के बीच विरोध बढ़ता ही जा रहा है। खाने पीने के सामान की ऑनलाइन डिलीवरी करने वाले मंच जोमेटो के कर्मचारियों के एक समूह ने कोलकाता में अपनी आधिकारिक टी शर्ट को फाड़ा और जलाकर कंपनी में चीन के निवेश का विरोध किया। रविवार को इन कर्मचारियों ने चीनी अरबपति जैक मा की कंपनी अलीबाबा द्वारा निवेश का विरोध किया। लद्दाख की गलवान घाटी में 15 जून को चीनी सैनिकों द्वारा संघर्ष में 20 भारतीय जवान शहीद हुए थे। इसी के विरोध में शनिवार को शहर के दक्षिण पश्चिम बेहला में जोमेटो के कर्मचारियों ने विरोध प्रदर्शन किया। कुछ कर्मचारियों ने दावा किया कि उन्होंने जोमेटो की नौकरी छोड़ दी है। साथ ही दोस्तों आप भी बताइए, क्या आप भी यह चेक करने लगे हैं या नहीं कि यह सामान चाइना का है या नहीं, कमेंट करके जरूर बताएं। वहीं दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें, वर्ष 2018 में चीन की दिग्गज कंपनी अलीबाबा की इकाई जेंट फाइनेंशियल ने जोमेटो में 14.7% हिस्सेदारी के लिए 21 करोड़ का निवेश किया था। जेट फाइनेंस ने हाल ही में जोमेटो में 15 करोड़ डॉलर का और निवेश कर दिया है। इसके बाद में दोस्तों अगली बड़ी खबर, महाराष्ट्र के लोगों को लगा झटका, लॉकडाउन बढ़ाने पर सरकार ने किया बड़ा फैसला। जी हां दोस्तों, महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने कहा है कि 30 जून के बाद भी राज्य में लॉकडाउन की पाबंदियां जारी रहेंगी। टेलीविजन पर संबोधन में ठाकरे ने पाबंदियों में ढील दिए जाने से इनकार करते हुए कहा कि राज्य में इस महामारी का खतरा अब भी बना हुआ है। ठाकरे ने कहा कि अर्थव्यवस्था को फिर से पटरी पर लाने के लिए अनलॉक की प्रक्रिया को धीरे धीरे लागू किया जा रहा है, जिसे मिशन बिगिनिंग अगेन नाम दिया गया है। उन्होंने कहा कि इस महामारी से बुरी तरह प्रभावित मुंबई में चेंज the virus पहल के अच्छे परिणाम सामने आए और अब इसे राज्य के दूसरे हिस्सों में भी लागू किया जाएगा। इसके बाद में दोस्तों रुख करते हैं अगली बड़ी खबर का।
मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह ने कहा, प्रधानमंत्री modi भारत के लिए भगवान का अवतार, भारत चीन विवाद के लिए कांग्रेस है जिम्मेदार। जी हां दोस्तों, छत्तीसगढ़ में भाजपा की वर्चस्व रैली को संबोधित करते हुए मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कांग्रेस पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र modi को भारत में भगवान का अवतार करार दे दिया। शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि तीन तलाक का कलंक मुस्लिम महिलाओं को राजीव गांधी ने दिया, modi सरकार ने इस कलंक को खत्म किया। लद्दाख में भारत और चीन के बीच चल रहे तनाव पर शिवराज सिंह चौहान ने कांग्रेस पार्टी को आड़े हाथों लिया। उन्होंने कहा कि modi सरकार ने चीन तक सड़क बनवा दी, चीन इसी से बौखला गया है। कांग्रेस पर चीन से डोनेशन लेने के आरोप लग रहे हैं। कांग्रेस ने चीन से गुपचुप समझौता किया। राजीव गांधी फाउंडेशन को मिले डोनेशन पर सोनिया गांधी को जवाब देना चाहिए। साथ ही उन्होंने rahul gandhi पर आरोप लगाया कि rahul gandhi अंधेरे में चोरी चोरी चीन के दूतावास में मिलने जाते हैं और पता नहीं कहां कहां जाते हैं। इसके बाद में दोस्तों रुक करते हैं अगली बड़ी खबर का। विमान कंपनी एयर एशिया पर सुरक्षा से खिलवाड़ के लगे आरोप, डीजीसीए ने भेजा नोटिस। जी हां दोस्तों, उड्डयन नियामक डीजीसीए ने एक पायलट के एयर एशिया एयरलाइंस सुरक्षा मानकों का उल्लंघन करने के आरोप लगाए जाने के दो हफ्ते बाद एयरलाइंस एक शीर्ष अधिकारी को कारण बताओ नोटिस जारी कर दिया है। जिस पायलट ने आरोप लगाया वह फ्लाइंग बीस्ट नाम से लोकप्रिय यूट्यूब चैनल चलाता है। दोस्तों, नागर विमानन महानिदेशालय के अधिकारियों ने बताया कि पायलट के आरोपों के बाद एयर एशिया के परिचालन प्रमुख मनीष उत्पल को कारण बताओ नोटिस जारी कर दिया गया है। एयर एशिया इंडिया के एक प्रवक्ता ने कहा कि एयर एशिया इंडिया नोटिस मिलने की पुष्टि करता है और हम तथ्यों की अन्वेषण प्रक्रिया में नियामक की सहायता कर रहे हैं। हम नियामक का पूरी तरह से सहयोग करेंगे। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें, एयर एशिया के पायलट ने एयर एशिया के खिलाफ सुरक्षा कारणों की अवहेलना करने के आरोप लगाए हैं। इसके बाद में दोस्तों रुख करते हैं अगली बड़ी खबर का। देश में शिक्षा सुधार के लिए वर्ल्ड Bank ने खोला अपना खजाना। जी हां दोस्तों, वर्ल्ड Bank यानी कि विश्व Bank ने कहा है कि उसके कार्यकारी निर्देशक मंडल ने छह भारतीय राज्यों में स्कूली शिक्षा की गुणवत्ता और संचालन में सुधार के लिए 50 करोड़ डॉलर यानी कि करीब 3700 करोड़ रुपए के ऋण स्वीकृत किए हैं, जिसकी मंजूरी निर्देशक मंडल ने 24 जून 2020 को दी है। दोस्तों, बयान में कहा गया है कि 15 लाख स्कूलों में पढ़ रहे 6 से 17 वर्ष की उम्र के 25 करोड़ विद्यार्थी तथा 1 करोड़ से अधिक इस शिक्षक कार्यक्रम से लाभान्वित होंगे। टीचिंग लर्निंग एवं results for states programme stars नाम के कार्यक्रम सरकारी स्कूलों में शिक्षा को मजबूती देने तथा हर किसी को शिक्षा उपलब्ध कराने के लिए उन्नीस सौ चौरानवे से भारत व विश्व Bank के रिश्ते की ठोस बुनियाद पर तैयार हुआ है। यानी कि दोस्तों, अब कई सारे जिलों के सरकारी स्कूलों को नया जीवनदान मिलने वाला है। उनमें पढ़ रहे छात्रों को और पढ़ा रहे शिक्षकों के लिए यह ऋण काफी लाभकारी होगा। इसके बाद में दोस्तों अगली बड़ी खबर, अमेरिका की चीन को साफ-साफ चेतावनी, दक्षिण चीन सागर में ड्रैगन सैन्य गतिविधियां कर दे बंद। जी हां दोस्तों, अमेरिकी विदेश मंत्री माइक पोम्पियो ने शनिवार को आसियान देशों के सदस्यों के इस बयान का स्वागत किया कि दक्षिण चीन सागर विवादों को अंतर्राष्ट्रीय कानून के अनुरूप हल किया जाना चाहिए और कहा कि चीन को दक्षिण चीन सागर को अपना समुद्री साम्राज्य मानने की अनुमति नहीं दी जा सकती। पोम्पियो ने ट्वीट किया कि संयुक्त राज्य अमेरिका आसियान नेताओं के इस आग्रह का स्वागत करता है कि दक्षिण चीन सागर के विवादों को अंतर्राष्ट्रीय कानून के अनुरूप सुलझाया जाना चाहिए, जिसमें यूएनसीएलओएस समुद्री कानूनों के लिए संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन भी शामिल है। चीन को एससीएस को अपना समुद्री साम्राज्य मानने की अनुमति नहीं दी जा सकती। हम इस विषय पर जल्द ही और भी बहुत कुछ कहेंगे। दरअसल दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें, चाइना ने उनके सागर में एक आर्टिफिशियल द्वीप बना दिया है। जी हां दोस्तों, एक ऊंची जगह देखकर उन्होंने कई सारी टन वहां पर मिट्टी डाली और वहां पर अब सैन्य बेस बना रहा है। इसी के ऊपर कई सारे देशों ने चिंता व्यक्त की है। इसके बाद में दोस्तों अगली बड़ी खबर, मौसम समाचार, मानसून अलर्ट। अगले दो से पांच दिनों में भारत का हर इलाके में होगी बारिश, कई जगहों पर है भारी बारिश का हाई अलर्ट। जी हां दोस्तों, तो जाने आज के मौसम समाचार, लेकिन उससे पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है। अगर दोस्तों आपको अभी तक हमारी न्यूज पसंद आई है तो इसे एक छोटा सा लाइक जरूर दे दें, और अगर आपको पसंद नहीं आई है तो बेशक आप डिसलाइक भी कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों लाइक और डिसलाइक करके अपना वोट जरूर दीजिए, क्योंकि दोस्तों यही हमारी मेहनत का फल होता है और इसी से हमें पता चलता है कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई है या नहीं। तो दोस्तों जल्दी से लाइक या डिसलाइक कर दीजिए और जान लेते हैं अब मानसून समाचार। तो दोस्तों मानसून के चलते देश के कई इलाकों में अच्छी बारिश हो रही है। मौसम विभाग ने अगले चार से पांच दिनों में देश के कुछ इलाकों में भारी बारिश का अलर्ट भी जारी किया है। मौसम विज्ञान विभाग यानी कि इंडियन मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंट के मुताबिक कर्नाटक से लेकर लक्षद्वीप, मालदीव के ऊपर हवा का एक दबाव बन रहा है। इसके असर के चलते अगले चार से पांच दिनों के दौरान दक्षिण भारत के कुछ हिस्सों में भारी से बहुत भारी वर्षा होने की संभावना है। अगले दो से तीन दिनों के दौरान उत्तर पूर्वी और उससे सटे पूर्वी भारत में कुछ जगहों पर भारी से बहुत भारी बारिश होने के साथ साथ लगातार बारिश होते रहने की भी संभावना है। इसके अलावा दोस्तों अगले दो से तीन दिनों के दौरान दक्षिणी राज्यों में तेलंगाना, कर्नाटक और केरल में भी भारी बारिश हो सकती है, जबकि तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश में हल्की से मध्यम बारिश के आसार नजर आ रहे हैं। मध्य भारत में भी ओडिशा, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, गुजरात और महाराष्ट्र में रुक रुक कर वर्षा हो सकती है। इसके बाद में दोस्तों रुक करते हैं अगली बड़ी खबर का। 21 दिनों के बाद लगा पेट्रोल डीजल की चढ़ती कीमतों पर ब्रेक, नहीं हुआ कोई भी बदलाव। जान लीजिए आज के पेट्रोल डीजल प्राइस। जी हां दोस्तों, 21 दिनों बाद यानी कि कल 22वें दिन पेट्रोल डीजल की लगातार बढ़ती कीमतों पर ब्रेक लग गया। तेल मार्केटिंग कंपनियों ने 28 जून को किसी भी तरह की कीमतों में बढ़ोतरी नहीं की, जिसके चलते फिलहाल देश के किसी भी इलाके में पेट्रोल और डीजल के रेट स्थिर हो गए हैं। वैसे दोस्तों बात की जाए दिल्ली में पेट्रोल डीजल की कीमतों की, तो दोस्तों राष्ट्र राजधानी दिल्ली में एक लीटर पेट्रोल की कीमत अस्सी रुपए अड़तीस पैसे प्रति लीटर, जबकि डीजल की कीमत अस्सी रुपए चालीस पैसे प्रति लीटर है। यानी कि दोस्तों डीजल पेट्रोल से दो पैसे महँगा हो रखा है। इसके बाद में दोस्तों रुक करते हैं अगली बड़ी खबर का। भारी वर्षा के बीच अयोध्या पहुँचे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, राम मंदिर निर्माण समेत अन्य विकास कार्यों का लिया जायजा। जी हां दोस्तों, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ रविवार को अयोध्या पहुँचे। अयोध्या में भारी बारिश के चलते मुख्यमंत्री के प्रस्तावित कार्यक्रमों में थोड़ी देर हो गई। अयोध्या पहुँचने के बाद मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने राम जन्मभूमि परिसर पहुंचकर वहाँ मंदिर निर्माण के लिए चल रहे कार्यों की प्रगति का निरीक्षण किया। मुख्यमंत्री योगी मणिराम दास छावनी पहुँचे। यहाँ उन्होंने श्री राम जन्मभूमि तीर्थ ट्रस्ट के अध्यक्ष महंत नृत्य गोपाल दास से मुलाकात की। इसके अलावा मुख्यमंत्री योगी ने अयोध्या में चल रहे अन्य दूसरे विकास कार्यों की प्रगति का भी जायजा लिया। सीएम योगी सर्किट हाउस पहुँचे और अयोध्या के पाँचों विधायकों व संबंधित विभागों के अधिकारियों की बैठक ली। उन्होंने विधायकों और अधिकारियों से अयोध्या के विकास कार्यों की प्रगति के बारे में जानकारी ली। यानी कि दोस्तों, राम मंदिर का निर्माण कार्य अब प्रगति पर चल रहा है और जल्द ही हम सबको अयोध्या में राम मंदिर दिखाई देगा। इसके बाद में दोस्तों अगली बड़ी खबर, ऑनलाइन बेचे जाने वाली चीजों पर दिखेगा अब मेड इन चाइना का लेबल, चीनी कंपनियों को लग सकता है झटका। जी हां दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना, भारत और चीन के बीच टकराव से देश में चीनी सामानों के दरकिनार करने की कोशिश चल रही है। अब देश में फ्लिपकार्ट और अमेजन जैसी ई कॉमर्स साइटों पर जल्द ही उन देशों का नाम दिख सकता है जो इन पर बिकने वाले सामानों के उत्पाद हैं। ग्राहक यह जान सकेंगे कि ये सामान चीन में बना है या उसके बाहर। इसके आधार पर वे तय कर सकते हैं कि चीन में बना सामान खरीदें या नहीं। दोस्तों, इकोनॉमिक टाइम्स की एक खबर के मुताबिक department for promotion of industry and internal trade की ओर से हाल ही में बुलाई गई बैठक में कई कंपनियों से उनकी प्रोडक्ट लिस्टिंग में बदलाव करने को कहा गया है। कुछ कंपनियाँ अपने प्लेटफॉर्म पर इसके लिए राजी हो गई है। ई कॉमर्स वेबसाइट अपने सेलर्स और रिटेलर्स से इस बारे में बात कर सरकार को फीडबैक दे सकती है। वैसे दोस्तों, आप क्या चाहते हैं, आपके मन में क्या है, क्या आप चाइनीज माल का बायकॉट करना चाहते हैं या नहीं, कमेंट में जरूर बताइए। इसके बाद में दोस्तों रुक करते हैं अगली बड़ी खबर का। नेपाल के प्रधानमंत्री ओली का भारत पर आरोप, कहा भारत रच रहा है मेरी सरकार गिराने की साजिश। जी हां दोस्तों, नेपाल के प्रधानमंत्री केपी शर्मा ओली ने रविवार को एक कार्यक्रम में भारत पर अपनी सरकार गिराने का आरोप लगाया। ओली ने कहा कि नई दिल्ली की मीडिया में होने वाली बौद्धिक बहस, काठमांडू स्थित भारतीय दूतावास की सक्रियता और होटलों में हो रही गतिविधियाँ दिखा रही है कि भारत का पूरा षड्यंत्र लगा हुआ है। ओली ने एक और गंभीर आरोप लगाते हुए कहा कि इससे पहले जब उन्होंने अपने पिछले कार्यकाल में चीन के साथ ट्रेड एवं ट्रांजिट समझौते पर हस्ताक्षर किए थे तो उनकी सरकार गिरा दी गई थी, लेकिन अब हमारे पास बहुमत है।
आपकी जानकारी के लिए बता दें दोस्तों कि उस समय भी केपी ओली का गठबंधन प्रचंड के आधार पर था और प्रचंड ने अपना समर्थन वापस ले लिया था, इसलिए उनकी सरकार गिर गई थी और अभी भी उनकी सरकार पर संकट के बादल लटक रहे हैं। इसके बाद में दोस्तों अगली बड़ी खबर, SBI ग्राहकों के लिए जरूरी सूचना, एक जुलाई से बदल जाएगा एटीएम से जुड़ा बड़ा नियम, पैसे निकालने पर अब लगेगा चार्ज। जी हां दोस्तों, देश भर में एक जुलाई से बैंकिंग से जुड़े कई अहम बदलाव होने जा रहे हैं। इसमें एटीएम से कैश निकालने और अकाउंट में मिनिमम बैलेंस मेंटेन करने को लेकर नियम शामिल हैं। यानी कि दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें, जब से यह महामारी फैली थी तब तक सभी बैंकों ने मिनिमम बैलेंस रखने की लिमिट को बंद कर दिया था। साथ ही आप किसी भी Bank के एटीएम से कितनी बार भी ट्रांजैक्शन कर सकते थे, लेकिन अब एक जुलाई से पहले वाले नियम फिर से लागू हो जाएंगे। यानी कि जो आपके खाते में मिनिमम बैलेंस रहना होता है, अगर आप उससे कम बैलेंस रखेंगे तो आपका जुर्माना दिया लगेगा। और साथ ही एटीएम के भी वही पुराने चार्जेस लागू हो जाएंगे जो कि पहले लग रहे थे, यानी कि आप किसी भी एटीएम से पांच बार से ज्यादा ट्रांजैक्शन नहीं कर पाएंगे। इसके बाद में दोस्तों रुक करते हैं अगली बड़ी खबर का। टिड्डियों ने फिर कर दिया हमला, राजस्थान, मध्य प्रदेश समेत आठ राज्यों में है अलर्ट। जी हां दोस्तों, केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय ने टिड्डी के हमले की जद में आए राज्यों की सरकारों को अलर्ट रहकर इसके खिलाफ अभियान चलाने की बात कही है। केंद्र सरकार ने कहा है कि राज्यों की इस मामले में पूरी मदद की जाएगी। दोस्तों केंद्रीय कृषि मंत्रालय के मुताबिक टिड्डियों ने राजस्थान, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, गुजरात, पंजाब, दिल्ली और महाराष्ट्र में एंट्री कर ली है। इस आपदा से निपटने के लिए टिड्डी नियंत्रण ऑफिस की सात टीमें तैनात की गई है। बारह ड्रोन की मदद से केमिकल का छिड़काव किया जा रहा है। दोस्तों टिड्डियों के झुंड दिल्ली एनसीआर में भी उड़ते हुए देखे जा रहे हैं। दिल्ली के पर्यावरण मंत्री गोपाल राय ने राज्य के अधिकारियों को अलर्ट कर दिया है। गोपाल राय ने इस खतरे से निपटने के लिए एक इमरजेंसी बैठक बुलाई और टिड्डियों पर काबू पाने की रणनीति तैयार की। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें, टिड्डी दल जहां से गुजरता है वहां पर फसल को पूरी तरीके से बर्बाद कर देता है। वह पूरी फसलों को मिनटों में चट कर जाता है, जिससे किसानों को बहुत ज्यादा नुकसान होता है। तो दोस्तों यह थे आज के मुख्य समाचार। इसके बाद में दोस्तों बारी आती है आज के माइंड क्विज क्वेश्चन की। जी हां दोस्तों, एक आसान से सवाल का जवाब देकर आप जीत सकते हैं एक अमेजिंग सरप्राइज गिफ्ट हमारे यूट्यूब चैनल की ओर से। तो दोस्तों आज का सवाल आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। रामायण ग्रंथ के रचनाकार कौन थे? जी हां दोस्तों, अगर आप जानते हैं कि रामायण ग्रंथ के रचनाकार कौन थे तो जल्दी से उनका नाम कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए। अगर आपका जवाब होता है एकदम सही और आप चुन ले जाते हैं लक्की विजेता के रूप में, तो आपको मिलेगा एक अमेजिंग सरप्राइज गिफ्ट हमारे यूट्यूब चैनल की ओर से। तो दोस्तों जल्दी से अपना उत्तर कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा लीजिए। धन्यवाद। वंदे मातरम। जय हिंद, जय भारत।